हेलो गाइस, आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा कमाल का होने वाला है। गाइस, जैसा कि आपने अभी वीडियो के स्टार्टिंग में जिस ट्रेंडिंग वायरल स्टेटस वीडियो को देखा, दोस्तों आज मैं आपको कुछ इस तरह का स्टेटस वीडियो बनाकर सिखाने वाला हूं। और दोस्तों आप यहां पर अपने खुद के फोटो से कुछ इस तरह का स्टेटस वीडियो बना सकते हैं। दोस्तों अगर आप लोग भी अपने खुद के फोटो से कुछ इस तरह का स्टेटस वीडियो बनाना चाहते हैं तो आप लोग देखते रहिए इस वीडियो को एंड तक बिना स्किप किए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर देना, क्योंकि दोस्तों मैं अपने चैनल पर ऐसे ही वीडियो लेकर आता रहता हूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। गाइस आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में kinemaster App की लिंक मिल जाएगी, तो आपको लिंक पर क्लिक करके kinemaster App को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड होने के बाद kinemaster App को ओपन करना है। kinemaster App ओपन करते ही आपके सामने कुछ इस तरह से ऑप्शन आ जाएंगे। तो आपको वीडियो को बनाने के लिए प्लस वाला ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद यहाँ से आपको नाइन रेशो सिक्सटी की साइज को सिलेक्ट करना है। आपको लेफ्ट साइड में सेटिंग वाला आइकन मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। नीचे एडिटिंग वाला ऑप्शन मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। आपको नीचे एक ऑप्शन मिल रहा है फिल स्क्रीन, इसको आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ से आपको इसको डन कर देना है। मीडिया वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके मोबाइल की गैलरी ओपन हो जाएगी। तो गाइस यहाँ से आपको उस फोटो के वॉलपेपर को सिलेक्ट करना है जिस पर भी आप वीडियो को बनाना चाहते हैं। तो यहाँ से हम इसमें वॉलपेपरों को सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ से गाइस आपको दस बारह वॉलपेपरों को इसमें सिलेक्ट करना है। इस तरह से गाइस आपको भी दस बारह फोटोओं को या वॉलपेपरों को सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट होने के बाद आपको फर्स्ट पोजीशन पर आना है। आपको राइट साइड में एक ऑप्शन मिल रहा है ऑडियो वाला, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको यहाँ से सॉन्ग को इसमें सिलेक्ट करना है। गाइस आपको इस सॉन्ग की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आपको लिंक पर क्लिक करके इस साउंड को डाउनलोड कर लेना है। इस तरह से आपको सॉन्ग को इसमें सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के लिए आपको प्लस वाला ऑप्शन मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपका साउंड यहाँ पर सिलेक्ट हो जाएगा। यहाँ से आपको इसको डन करना है। गाइस आपको वॉलपेपर की लेयर को इस तरह से जूम कर लेना है। इस तरह से आपको इसको जूम करना है। जूम होने के बाद गाइस आपको बीट के हिसाब से इसको सेट करना है। तो गाइस आपका जहां से नीचे ज़्यादा साउंड आ रहा है यहाँ से आपको वॉलपेपर को कट करना है। कट करने के लिए आपको वॉलपेपर पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको कैची वाला ऑप्शन मिल रहा है, इस पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको trim to right to pad पर क्लिक करना है। इस तरह से गाइस आपको वॉलपेपर को कट करते जाना है। यहाँ से आपको इसको डन करना है। गाइस आपको वीडियो को थोड़ा सा और आगे बढ़ाना है। अब यहाँ से गाइस हमारा ज़्यादा साउंड आ रहा है, यहाँ से हम वॉलपेपर को कट कर देंगे। वॉलपेपर पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद कैची वाला ऑप्शन मिल रहा है, इस पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको trim to right to pad पर क्लिक कर देना है। तो गाइस आप देख सकते हैं हमारा वॉलपेपर कट हो चुका है। अब गाइस आपको इसी तरह से साउंड को देखते जाना है और वॉलपेपर को कट करते जाना है। तो चलिए हम जल्दी से सभी वॉलपेपर को कट कर लेते हैं। जहाँ से हमारा ये ज़्यादा साउंड आ रहा है यहाँ से आपको वॉलपेपर कट करना है।
गाइस आप देख सकते हैं मैंने सही वॉलपेपर को साउंड के हिसाब से सेट कर लिया है। इस तरह से आपको भी वॉलपेपरों को सेट कर लेना है। सेट होने के बाद आपको फर्स्ट पोजीशन पर आना है। फर्स्ट वॉलपेपर पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद क्लिप ग्राफिक्स वाला ऑप्शन मिल रहा है, इस पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको नीचे चले जाना है। नीचे एक ऑप्शन मिलेगा गेट मोर, इस पर क्लिक करना है। सेकंड नंबर पर एक ऑप्शन मिल रहा है इन एमिनेशन, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही गाइस आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। तो आपको राइट साइड में एक डाउनलोड वाला ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आप क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लेना है। आपको यहाँ से बैक जाना है। तो आप देख सकते हैं मैंने एमिनेशन वाले क्लिप ग्राफिक्स को पहले से ही डाउनलोड करके रखा है। तो इसको आपको सेकंड वाले को इसको लगा देना है। यहाँ से आपको इसको डन करना है। सेकंड वॉलपेपर पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद क्लिप ग्राफिक्स पर क्लिक करना है। इन एमिनेशन वाले क्लिप ग्राफिक्स पर क्लिक करना है। थर्ड वाले क्लिप ग्राफिक्स को इसमें लगा देना है। गाइस आपको इसी तरह से सभी वॉलपेपर में क्लिप ग्राफिक्स को लगा देना है। तो चलिए हम सभी वॉलपेपर में क्लिप ग्राफिक्स को लगा देते हैं। गाइस आप देख सकते हैं मैंने सही वॉलपेपर में इन एमिनेशन वाले क्लिप ग्राफिक्स को लगा दिया है। आपको भी इसी तरह से इन एमिनेशन वाले क्लिप ग्राफिक्स को सही वॉलपेपर में लगा देना है। अब गाइस आपको वॉलपेपर की लेयर को इस तरह से जूम आउट कर लेना है। इस तरह से आपको इसको जूम आउट कर लेना है। फर्स्ट पोजीशन पर आना है, लेयर पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद मीडिया पर क्लिक करना है। यहाँ से गाइस आपको इसमें एक पार्टिकल इफेक्ट वीडियो को सिलेक्ट करना है। गाइस इस वीडियो को बनाने में जो भी मटेरियल यूज होगा आपको उन सभी का लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आपको लिंक पर क्लिक करके सभी इफेक्ट वीडियो और साउंड को डाउनलोड कर लेना है। इस तरह से आपको इफेक्ट वीडियो को इसमें सेलेक्ट करना है। तो गाइस आप देख सकते हैं मैंने पार्टिकल इफेक्ट वीडियो को इसमें सेलेक्ट कर लिया है। सेलेक्ट होने के बाद आपको इसको खींचकर फुल स्क्रीन में इस तरह से लगा लेना है। यहाँ से आपको नीचे चले जाना है। नीचे एक ऑप्शन मिलेगा ब्लेंडिंग, इस पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको स्क्रीन वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। यहाँ से आपको इसको डन करना है। गाइस आपको फिर से लेयर पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद मीडिया पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको इसमें एक और इफेक्ट वीडियो को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट होने के बाद आपको इसको खींचकर फुल स्क्रीन में इस तरह से लगा लेना है। यहाँ से आपको नीचे चले जाना है। नीचे एक ऑप्शन मिलेगा ब्लेंडिंग, इस पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको स्क्रीन वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। यहाँ से आपको इसको डन करना है। गाइस आपको लास्ट वाले लेयर पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद मीडिया पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको इस समय एक बॉर्डर लाइन को सिलेक्ट करना है। तो गाइस आप देख सकते हैं मैंने बॉर्डर लाइन को सिलेक्ट कर लिया है। सिलेक्ट होने के बाद आपको कैंची के ऑप्शन के बगल में एक ऑप्शन मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपकी बॉर्डर लाइन फुल स्क्रीन में लग जाएगी। आपको बॉर्डर लाइन की लेयर को खींचकर वीडियो को लेयर के बराबर कर देना है। यहाँ से आपको इसको डन करना है। गाइस आप देख सकते हैं हमारी वीडियो पूरी तरह से यहाँ पर एडिट हो चुकी है। अब हम वीडियो को चलाकर देखेंगे।
गाइस आप देख सकते हैं हमारी वीडियो कितने अमेजिंग तरह से यहाँ पर एडिट हो चुकी है। अब गाइस आपको इस वीडियो को सेव करना है। सेव करने के लिए आपको ऊपर एक ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद यहाँ से यहाँ से आपको नीचे एक ऑप्शन मिल रहा है एक्सपोर्ट, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपकी वीडियो डाउनलोड होने लगेगी। तो दोस्तों आप इसी तरह से अपनी फोटो लगाकर या किसी वॉलपेपर को लगाकर reels viral trending status video बना सकते हैं। गाइस अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।